कश्मीर के मुद्दे पर पाकिस्तान का साथ देने के कारण मलेशिया के साथ भारत का संबंद खराब हो गया भारत ने मलेशिया से पामोईल का आयात कम कर दिया मलेशिया के बदले भारत सरकार ने इंडोनेशिया से पामोईल खरीदने को तरजी दी है इससे दोनों देशों के बीच संबंद बहतर पो रहे हैं अब मलेशिया की उनिवर्सिटी में भाजपा का इतिहास पढ़ाया जाएगा क्या है पूरा मामला देखिए इस रिपॉर्ट इंडोनेशिया में भाजपा के बारे में जानने की उत्सुता बढ़ रही है दो चुनावों में भारतिय जनता पार्टी की लगातार जीत के बाद इंडोनेशिया के इस्लामिक उनिवर्सिटी के सिलेबस में भाजपा के एतिहास बताने वाली किताब को जगह दी गई है शांतनु गुपता की किताब भारतिय जनता पार्टी अतीर वर्तमान एवं भविष्य विश्व के सबसे बड़े राजनेतिक दल की कहानी को युनिवर्सिटी के पाठिक्रम में रखा गया है अंतराष्य संबंद विभाग में दक्षिन एशियाई अध्यन के स्नातक के छात्रों के पाठिक्रम में इस किताब को भी पढ़ाया जाएगा विश्व विद्याले में अंतराष्य संबंद विभाग के एक सदस्य हज्जा मिन फदली ने कहा कि आम चुनाव में भाजपा की दो बार जीत के कारण शिक्षा विदों में पार्टी को लेकर रूची बढ़ रही है हज्जा ने कहा भारत की हालिया यात्रा के दोरान उन्हें किताब के बारे में पता चला इंडोनेशिया के लोग भारत के साथ हमारे संबंदों को और मजबूत करना चाहते हैं और इसलिए सतारूर पार्टी भाजपा को समझना महत्वपूर्ण है हमें उम्मीड है कि भाजपा भी ऐसा ही चाहती है दरसल पिछले कुछ सालों से भारत और इंडोनेशिया के बीच संबंद मजबूत हुए है हाल की कुछ घटनाओंने दोनों के संबंदों को और मजबूत किया है इसके कारण इंडोनेशिया में भारत की 70 फार्टी के विचारों के बारे में जानने की उत्सुकता बड़ी है इसे लेकर इंडोनेशिया के शिक्षा विदो ने भाजपा की इतिहास पढ़ाने के बारे में सोचना शुरू किया इसके बाद वहां की उनिवर्सिटी के सिलेबिस में भाजपा की इत्यास पर लिखी शांतनु गुपता की किताब को जगा दी गई है ताकि पार्टी के बारे में वहां के छात्रों को सही जानकारी मिल सके भाचपा के बारे में दुनिया भर में भ्रम फैलाया जाता रहा है नरिन रमुदी के प्रधान मंत्री बनने के बाद से अफ़वा और तेज हो गई है इसलामिक देशों में तो नरिन रमुदी को विलन की तरह पेश करने की खोड मची रहती है लेकिन इन देशों को सच्चाई का पता है इसी के कारण कश्मीर के मुद्दे पर तुर्की और मलेशिया को छोड़ कर किसी और इस्लामिक देश ने पाकिस्तान का साथ नहीं दिया सभी ने इसे भारत और पाकिस्तान के बीच का मसला बताया कश्मीर के मुद्दे पर साउधी अरब से लेकर UAE तक ने एक तरह से भारत का साथ दिया और इसे भारत का अंतरिक मामला बताया अब इंडोनेशिया की उनिवर्सिटी में भाजपा का इध्यास पढ़ाया जाएगा जिसे लोगों को इस पार्टी के विचारों का पता चल पाएगा इंडोनेशिया दुनिया का सबसे ज्यादा मुस्लिम आबादी वाला देश है यहां भारत और पाकिस्तान से ज्यादा मुस्लिम रहते हैं लेकिन इंडोनीशिया की लोगों को भाजपा के बारे में जानने की जरूरत पड़ रही है क्योंकि पिछले दो लोग सभा चुनावों में भाजपा की जीत हुई है इसके कारण वहां के छात्रों को इस पार्टी के बारे में बता कर कई तरह के भ्रमदूर करने की कोशिश की जाएगी इसी तरह की खबरे में आपके लिए लाती रहूँगी तब तक के लिए बने रही है हमारे साथ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो अक नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णने के लिए शुक्रिया